अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसी breeding tips बताने लगा हूं जिससे आपके बर्ड्स दस दिन के अंदर ब्रीडिंग शुरू कर देंगे।
चाहे आपके पास बजेज हों, लव बर्ड्स हों, कॉकटेल्स हों या और कोई परिंदा हो, तो दोस्तों आप अगर उससे ब्रीडिंग लेना चाहते हैं तो वो आपके घर में लाजमी ब्रीड करेगा।
दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूं जिससे आपके बर्ड्स दस से पंद्रह दिन के अंदर ब्रीडिंग स्टार्ट कर देंगे।
तो ये video hundred percent breeding tips पर है, तो आपका टाइम ज़ाया नहीं करते, जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर जो मेरी पहली टिप है वो है मेल और फीमेल के अंदर डिफरेंस। तो दोस्तों जब तक मेल और फीमेल का डिफरेंस नहीं होगा तो तब तक वो पेयर नहीं लगाएंगे, तो जब तक पेयर नहीं लगा होगा तो वो ब्रीडिंग कैसे करेंगे। तो मेल और फीमेल का फ़र्क करना बहुत ही आसान है। जिसकी नोज़ का कलर ब्लू होता है वो मेल होता है, जिसकी वाइट या पर्पल होता है वो फीमेल होती है।
तो दोस्तों लव बर्ड्स और कॉकटेल्स और जो दूसरे परिंदे होते हैं उनके थोड़ा सा मेल और फीमेल में डिफरेंस करना मुश्किल होता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊँ तो कमेंट लाजमी करें, मैं इंशाल्लाह उनके ऊपर जल्द ही वीडियो बना दूंगा।
तो जो दूसरी चीज़ है जो बर्ड्स की जो ब्रीडिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी मान होती है वो है बर्ड्स की एज। तो दोस्तों जब तक जो बर्ड्स हैं उनकी एज ब्रीडिंग के लायक नहीं होगी तो वो ब्रीडिंग कैसे करेंगे।
दोस्तों जब आप बाज़ार से परिंदे खरीदते हैं तो आपके उनकी एज के बारे में पता नहीं होता। जो बजेस होते हैं वो छः से सात महीने के अंदर जो है ब्रीडिंग स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन जो कॉकटेल्स और लव बर्ड हैं वो कम से कम बारह महीने यानी कि एक साल लगाते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें।
दोस्तों अब नंबर थ्री पे जो आपने टिप फॉलो करनी है वो है बर्ड्स के पेयर की।
और आपने ऐसा करना है कि मेल और फीमेल को एक अलग केज के अंदर रख देना है। अगर उनकी एज जो है वो ब्रीडिंग के काबिल हुई, वो अडल्ट हुए तो वो बहुत ही जल्द पेयर लगा लेंगे। लेकिन अगर वो फिर भी पेयर नहीं लगा रहे तो पेयरिंग की वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर लाजमी दे दूंगा। आपके बर्ड इस वीडियो को देखने से आपके बर्ड्स बहुत जल्दी पेयर लगाएं क्योंकि आपको समझ आ जाएगी कि बर्ड्स को पेयर किस तरह लगाने हैं।
दोस्तों जब तक पेयर नहीं होगा तो आप हर चीज़ उनको दे लें, वो ब्रीडिंग नहीं करेंगे, और इसलिए बहुत लाजमी है कि उनकी एज ब्रीडिंग के लाजमी बराबर हो और वो बहुत ही अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। जो चौथी टिप है वो है बर्ड के केज के बारे में। दोस्तों केज का जो साइज़ होता है वो अगर मुनासिब होगा तो तभी बर्ड्स जो हैं वो अच्छी तरह से खुश रह पाएंगे, फ्लाई करते हैं। जितनी अच्छी ज़्यादा फ्लाई उनको मिलती है ना उतनी ज़्यादा ही वो अच्छी ब्रीडिंग करते हैं क्योंकि उनको सेफ महसूस होता है उस केज के अंदर।
अगर दोस्तों आप कॉकटेल्स और लव बर्ड्स के लिए दो बाय दो का केज रखते हैं तो बजेस के लिए बेशक दो बाय डेढ़ का हो वो भी जो है एक्सेप्ट किया जाता है, लेकिन अगर उनके बर्ड्स जो हैं वो केज के साथ टकराएंगे तो वो बिल्कुल भी ब्रीडिंग नहीं करेंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि केज काफ़ी खुला देना है और उनको जो केज के अंदर हवा है वो लगती रहे क्योंकि इससे वो बहुत ही ज़्यादा खुश रहते हैं।
अब एक ऐसी चीज़ के बारे में मैं बताऊंगा जिससे आपके बर्ड्स बहुत ही ज़्यादा जल्दी हीट पर आएंगे और वो मेटिंग करेंगे, वो है बर्ड्स का ब्रीडिंग फूड। तो दोस्तों बर्ड्स के ब्रीडिंग फूड की मुख्तलिफ वीडियो मैंने अपने चैनल पर पहले से डाली हुई है, लेकिन इसके अंदर अभी मैं जो चीज़ आपको बताने लगा हूँ वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ब्रीडिंग फूड में सबसे ऊपर आता है सॉफ्ट फूड। सॉफ्ट फूड के अंदर आप अपने बजेस को उबले हुए चावल दे सकते हैं, उसके बाद एग और ब्रेड दे सकते हैं। एग और ब्रेड का जो मिक्स करके दिया हुआ चीज़ होती है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे विटामिन, कैल्शियम और पोटेशियम होता है जिससे आपके बर्ड्स बहुत ज़्यादा जल्दी एग लेइंग पर आ जाते हैं।
लेकिन दोस्तों अगर आप जो मेरे चैनल पर जाके जो ब्रीडिंग फूड की वीडियोज़ हैं वो देखते हैं तो इससे क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की समझ आ जाएगी, आपको पता लग जाएगा कि बर्ड्स को कितनी क्वांटिटी में और किस तरीके से जो
जो फूड है वो देना है, तो वो बर्ड्स बहुत ज़्यादा जल्दी ब्रीडिंग पर आ जाएंगी और आपके घर में अंडे ही अंडे होंगे, जिससे आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। तो अब जो सेवन्थ और एक टिप मैं आपको बताने लगा हूँ वो है ब्रीडिंग सीज़न के बारे में। तो दोस्तों बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग सीज़न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जो बजेस के अंदर सीज़न आता है वो आता है तकरीबन सितंबर से लेकर फरवरी यानी कि मार्च तक चला जाता है, मार्च अप्रैल तक। तो इसके अंदर थोड़ी सी ठंड होती है और बजेस बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा मटकी में जाती हैं, रहना पसंद करती हैं, क्योंकि ठंड से बचना होता है। और वो इसी दौरान अगर एग्स के ऊपर बैठी रहती हैं तो उससे उनको कोई मसला नहीं होता। लेकिन अगर बनस्बत विंटर से समर में आए ना तो जो बर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा जल्दी बीमार हो जाती हैं। और साथ ही साथ स्टिक आपने ऐसी लगानी जो कि बिल्कुल भी ना हिलती हो। स्टिक जितनी ज़्यादा हिलेगी बर्ड्स उतने ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे और वो एक दूसरे से मैटिंग नहीं करेंगे, क्योंकि बर्ड्स ज़्यादातर स्टिक के ऊपर बैठ कर ही मैटिंग करते हैं।
तो अगर आपके पास जो स्टिक है वो ज़्यादा टाइट नहीं लगी हुई होगी ना, तो उससे ऐसा होगा कि बर्ड्स जो है मीटिंग के दौरान गिर सकते हैं स्टिक पर से, या स्टिक गिर जाएगी तो वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होगी और उनके अंदर इनफर्टिलिटी आ जाएगी। अब बात करते हैं बजेस के एनवायरनमेंट के बारे में। तो पहले भी वीडियो के शुरू में मैंने कहा है कि बजेस को एनवायरनमेंट जो है खुशहाल देना है, हवादार देना है। जितनी ज़्यादा हवादार उनको जो एनवायरनमेंट दिया जाएगा, प्रोवाइड किया जाएगा, वो बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे। उसके साथ साथ उनकी प्राइवेसी, तो दोस्तों उनकी प्राइवेसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। हम क्या करते हैं, रोज़ाना जाकर के जिसमें झांक रहे होते हैं कि बजेस ने अंडे दिए हैं नहीं दिए हैं, दिए हैं नहीं दिए हैं, तो इससे वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं और वो वैसे ही अंडे नहीं देते।
तो अगर सर्दियाँ हैं तो आपने ये चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि आपने बर्ड्स को एक जो सौ वाट का बल्ब होता है येलो कलर का, वो लाजमी लगा के देना है। इससे जो बजेस की जो एरिया है उसके अंदर हीट बनी रहेगी और वो डिस्टर्ब नहीं होंगी सर्दी की वजह से, उनको कोई बीमारी भी नहीं आएगी। और साथ ही साथ एक और चीज़ कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि बजेस अंडों पर आ चुकी हैं या उन्होंने दिए होंगे कि नहीं दिए होंगे, तो उसकी वीडियो मैंने अलग से चैनल के ऊपर पहले से ही अपलोड की हुई है, तो वो भी आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ उनको प्राइवेसी प्राइवेसी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जितना वो उनको प्राइवेसी मिलेगी वो उतनी ज़्यादा मैटिंग करेंगे, ठीक है, वो ख़ुद को सेफ महसूस करेंगे, तो वो बहुत ज़्यादा खुशहाल रहेंगे और वो मटकी में जाकर एग लेइंग करते रहेंगे। दोस्तों प्राइवेसी के अंदर एक चीज़ और है, उसका आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि बजेस को रोज़ाना एक ही बंदा डालना डालना जाए, क्योंकि अगर बंदे चेंज होते रहेंगे तो बर्ड्स कहती हैं पता नहीं क्या सीन है। अगर लेकिन एक बंदा जाता रहता है ना बार बार, तो वो समझ लेती हैं कि यही हमारा मालिक है और यही हमें रोज़ाना चीज़ें प्रोवाइड करता है, तो वो आपसे इतना डरेंगी नहीं, आपसे ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होंगी। जितनी ज़्यादा मुनासिब प्राइवेसी आप अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करेंगे उतनी ज़्यादा जल्दी वो ब्रीडिंग के ऊपर आ जाएंगे और इससे आपको कोई टेंशन नहीं होगी, आपको और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। आप कहेंगे कि मेरे घर में और ज़्यादा अंडे बच्चे आएँ और मैं और ज़्यादा आप बर्ड्स का शो करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, और जो जो वीडियोस मैंने आपको बताई हैं उनसे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है तो वो लाजमी देख लेना। और साथ ही साथ आप मेरे ये बॉक्स के अंदर देख सकते हैं कितनी अच्छी ब्रीडिंग आई हुई है। तो दोस्तों इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो जो है breeding tips के बारे में और अपनी ब्रीडिंग भी दिखाऊंगा कि मेरे बर्ड्स की कितनी अच्छी ब्रीडिंग हुई हुई है। और साथ ही साथ आप ये वीडियो के अंदर भी देख सकते हैं कि जो बॉक्स खोलो उसके अंदर से बच्चे हैं वो निकल रहे हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Don't forget to like, share और सब्सक्राइब।